हैलो डिये स्टूछेंस वेल्कम टू इंडियन द्वास तोई साज मीच्टा से महरास्टा है कोन सा सही तरीका आपको चेकर करके सही इंप्रमिशन बताओंगा तो च्पूल Contact करना है कि किसी भी ब्राउजर से गूगल डॉट को उपन कर लेना वहाँ पर आपको टाइब करना है एक स्क्लूसी वेब साइट जहां पर आपको सबसे पहले मिलते हैं आपको यहां पर सर्च करनी है जया पर यहां पर आंपन हो चुक है कि इस तरीक एसतारी के साद को करना है मतलिस पेज में मैं आपको क्या आपके अप्लेकेशन फोर्म जू ओ सटार्टेटटर और याने वाली है सेलेबस भी आपको यहां पर दिया गया तो यहां पर आपको क्या करना है नीचा आनी है सबसे पहले तो यहां पर आपको नीचा आनी है सेलेबस वाला कुई क्लिंग से आपको क्लिक करनी है और यहां पर क्लिक करना है तो जो से क्लिक करते हैं न्यू टैब में ओपन होते हैं तो यहां पर अब देख सेकते हैं MS372321 इहां पर लिखा हुआ यहां पर लिखा हुआ है यहां पर लिखा हुआ है a skin आपको क्लिक करना आप यहाँ पर नीचा नहीं यहाँ पर आते हैं हम लोग ने वीडियो बना देख लिए आप आपको देख लेना सबसे पहले आपको क्या करना यह फोर्म फिल करनी है आपको क्या क्या है सबसे पहले आपको फुल नेम क्या है सबसे पहले आपको फुल नेम क मुझे चे चे नेक्स्ट आपका करेंट्ली इत्रीट किया चीड इस इच नेट करने है चुट लिए यहां पर सिल्क किजिए पर देचे पर नेक्स्ट इत्र आपके निद्र इस निद्ल देचुन आपको । कर तोर पर आप यहां पर ओके तो यहां पर एक्जांपल तोर पर आप कहां करेंगे वाले हैं कौलापूर ओके बहुत सारे यहां पर पन्वेल पत्टना पूने चातियो लिधाने तो यहां पर मैं सेलेक्ट करता हूं मुंबई एक्जांपल तो मुंबई यहां पर सेलेक्ट क या फिर बीसी एंसी एंट सेलेक्ट करने या फिर आपको सेलेक्ट करने आपको इमेल आड़े को तुरूब आपको फिर यासे मशाते रहेंगे तो आपको आपको ग्लबब करने हैं तो जैसे आप इैंट करते हैं अब यह 소rom गलते हैं होगा से लेबस मार्किंग स्कीम आप देख सकता है लेटर तो अब यहां पर आप देख सकते हैं यहां पर मैं नीचे आता हूँ यहां पर देख सकते हैं यहां पर सबस्कार का बनाओ को पुछ है ने वहां पर देख की अगर कोई भी कोशन देदे आपको आई जाएगा क्यूंकि आपका से लेबस क्लियर है ठेक clear मतलब आपको syllabus आपका जो है आपको पूरा मालूम है ठीक और सब कुछ आपको अच्छे से मुलान है तो यहाँ पर जो subject दिया गया mathematics का paper first में तो आपको जो यहाँ पर लिखा गया है 11th और 12th में एंसी कोई question यहाँ पर बताएगे multiple choice question ओके यहाँ पर 11th का 11 तो मतलब यहाँ जो है mathematics है 10 थे यहाँ पर 40 12 यहाँ पर हर एक question पर two marks एक question पर two marks पर marks पर marks पर question तो two marks का जो होगा एक question के लिए एक question अगर right है तो two marks मुलेगा समझे अब मैं आप आप देख सकते हैं total marks कितना hundred marks का आपका होगा duration in minute तो 90 minute का आपके पास time है यह आपको complete करना तो आप आप देख सेकेंड में भी physics का chemistry का भी दिया गया है तो आप कर आपका chemistry में है अप 11 में 10 यहां पर physics में बेक हैं तो इक अपर 10 की मार्क्स आपको मिलेगा तो यहाँ पे टोटल आपका 100 मार्क्स का होगा ठेक और 90 मिनट का आपके पास समय है ठेक तो इस तरीकर आपको दिया गया तो फेपर थर्ड में आपको बायोलोजी का जो यहाँ पे 11 में 20 MCQs आपको मिलेंगे 80 जो है 12 में आपको MCQ मिलेंगे और एक कोशन पे एक मार्क्स आपको और मतलब हर एक कोशन एक कोशन होगा तो उस पे भी एक मार्क्स मतलब सारे कोशन हर एक कोशन पे पर कोशन पे एक मार्क्स आपको टोटल मार्क्स 100 मार्क्स का होगा आपको टाइमिंग है 90 मिनिट का ठेक तो the question will be based set तो यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर physics, chemistry, biology, mathematics के base पर जो है question जो आपको set है subject यहाँ पर आपको दिया गया रहाएगा, तो यहाँ पर आपको subject बता गया physics, और physics में chapter unit तो 11th के जो आपको subject है, तो यहाँ पर क्या है, आपको 11th को यहाँ पर आपको मिल जाएगा 11th का, 11th का क्या है, motion in a plan, law of motion, gravitation, thermal properties of, तो क्या है आपका 11th का जो physics के हैं, वो सारे जो है आपको chapter यहाँ पर तो chapter आपको पढ़ना है, chemistry, chemistry में भी आपको some questions आपको यहाँ पर chapters, कुछ questions, कुछ chapter यहाँ पर जो दिये गए, वो आपको chapter वहीं पर पढ़ना है, mathematics में भी बढ़ सकते हैं, आपको सारे जो chapter यहाँ पर यहाँ से लग रहे हैं, तो यह आपको mathematics में जो 11th में आपको 11th के subject, 11th के syllabus हैं यह, इस chapter के base पे आपको जो है, आपको syllabus आएंगे, और questions म बलेंगे, और biology देख सकते हैं, biology, molecules, repairing, energy, transfer, human, nutrition, तो यह जो आपके biology में, आपको 11th में, यह syllabus है, यह chapter है, यह chapter पे, मतलब इस chapter के syllabus पे आपको, जो एक question आपको मिलता है, तो उसके साब साब को, आपको answer लिखना रहता है, तो यह जो सारी सीचे, आपको 11th में, काफी easy है, तो इजी है पर पढ़ना भी है तो यहां पर इस तरीके सब को जो आपको तयारी करने है काफी इस तरीके से आपको चेक कर लेना आपको यहां पर अगर कुछ भी राउट होता है तो डेफिनिटी कमेंच कर सकते हैं इसा ही वीडियो फीचर पामे के लिए शालों को कीजिए एंड लाइक कीजिए यह वीडियो पसंद आती है तो तैंक यू सो मश्वरोशिन